जैसा कि आप सभी को पता है कि आज एचआरटीसी कंडक्टर का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट जो है आ चुका है। तो सभी के मन में एक डाउट बना है कि कट ऑफ कितनी गई है, लेकिन जो मुझे कई लोगों के जो कमेंट आए हैं उससे थोड़ा अंदाज़ा आपको भी लग गया होगा कि कितनी कट ऑफ गई होगी। उस हिसाब से जो है मैंने कट ऑफ जो है मुझे लास्ट कैंडिडेट कितना मिला है उस हिसाब से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इसी के बीच ही कट ऑफ गई है। और हमने जितने अपने चैनल पर जो कट ऑफ की वीडियो अपलोड की थी उसमें भी हमने यही कहा था कि इसी के आसपास आपकी कट ऑफ रहने वाली है, तो उसी के आसपास ही जो है कट ऑफ गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जनरल की जो कट ऑफ गई है वो आपके 56 से लेकर के 58 या 60 के आसपास यदि आपके मार्क्स रहे होंगे तो जो है आपका सिलेक्शन हो चुका होगा। आपको पता होगा एक कैंडिडेट जो मुझे मिले थे वो बोल रहे हैं कि छप्पन में उनका सिलेक्शन हो चुका है, शायद उन्हें ग्रेस मार्क्स भी एक दो मार्क्स मिल चुके हों। तो जिसका भी छप्पन से लेकर साठ के बीच में स्कोर है या 58 के उनका सिलेक्शन हो चुका है। और ईडब्ल्यूएस में जो हमें कैंडिडेट मिले हैं 52 वाले, तो 52 से 55 के आसपास जो है इसकी लास्ट कट ऑफ गई है। और ओबीसी में जो है 48 वाला जो है एक कैंडिडेट मिला है जिन्होंने कहा है कि उनका सिलेक्शन हो चुका है, तो 48 से फोर्टी, फिफ्टी टू के आसपास कट ऑफ गई है। और एससी की लगभग 49 से लेकर 53 के आसपास कट ऑफ रही है। ये जो है हमें जो है कुछ कैटेगरी की पता चल चुकी है, तो आप जो है कैटेगरी वाइज अपने हिसाब से कुछ अंदाज़ा लगा सकते हो कि किस कितनी जो है कट ऑफ गई है। तो जितना हमने कहा था कि पेपर टफ होने के कारण कट ऑफ इसी के आसपास रहेगी, लगभग उसी प्रकार की कट ऑफ रही है। तो जितने भी जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है अब उन्हें जो है अब अपने जो डॉक्यूमेंट उन्हें अपने बिल्कुल रेडी रखने हैं। आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का शेड्यूल hppsc के द्वारा मिल जाएगा। तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट अब तैयार रखने हैं, जैसे कि आपको टेंथ का जो मार्कशीट है वो बिल्कुल रेडी रखें, और उसके साथ आपको ट्वेल्थ जो ट्वेल्थ की मार्कशीट, क्योंकि इसमें ट्वेल्थ मांगा गया है तो ये इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहने वाली है। और साथ में कैटेगरी के सर्टिफिकेट, यानी कि जिन्होंने S C S T O B C E W S से फॉर्म फिल किया है तो उन्हें जो है ईडब्ल्यूएस से फॉर्म भरना होगा, उन्हें जो है ईडब्ल्यूएस का जो है सर्टिफिकेट वहाँ पर मेंशन करना होगा। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट इसमें कंडक्टर का जो लाइसेंस है वो आपके पास होना चाहिए और वैलिड लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, उसमें जो है वो एक्सपायर नहीं होना चाहिए, वो वैलिड होना चाहिए, तभी आप जो है नेक्स्ट जो है फाइनल उसके लिए काउंट किए जाओगे। उसके बाद आपके पास हिमाचली बोनाफाइड होना चाहिए, ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने ही चाहिए। और बहुत से कैंडिडेट के मन में ये डाउट बना है कि अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के मार्क्स लगेंगे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। सिंपल आपके डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन की जाएगी, यानी कि आपके डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे कि वो ठीक हैं, बस उस पर वही चेक किए जाएंगे। और जब इसकी जो लास्ट कट ऑफ है वो आप जितनी आपकी जो लास्ट कट ऑफ यहाँ गई है उससे आप पाँच नंबर ऊपर ही रखिए। और जनरल में सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन है तो लगभग सिक्सटी टू के बाद का कैंडिडेट ही जो है जनरल में जो है फाइनल सेलेक्ट हो सकता है। तो बाकी कैटेगरी वाले पाँच मार्क्स अपने कम कर लीजिए, उतने आपके मार्क्स यदि है तो आपका सिलेक्शन इसमें हो सकता है। और कई इसमें ऐसे भी कैंडिडेट हो सकते हैं जिन्होंने ये एग्ज़ाम तो क्लियर कर लिया है लेकिन उनके पास कंडक्टर का लाइसेंस नहीं नहीं भी हो सकता है और किसी का एक्सपायर हो चुका है तो उन्हें भी बाहर किया जा सकता है, तो उन्हें भी बाहर किया जाएगा। तो इसका जो सीधा फ़ायदा है उन कैंडिडेट को मिलेगा जिनके मार्क्स कम हैं। तो आप अपने डॉक्यूमेंट, सभी जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट हुए हैं वो अपने कैंडिडेट रेडी रखें, तो बहुत जल्द आपको जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग बहुत जल्दी शेड्यूल आपको मिल जाएगा। तो ये हमने आज आपके लिए कट ऑफ पे कुछ अंदाज़ा की वीडियो हम लाए थे कि इतने इसके आसपास जो है कट ऑफ गई है। तो आप देख सकते हैं कि हमने वीडियोस में भी इतना ही बताया था कि 55 से 58 के आसपास यदि जनरल के कैंडिडेट के मार्क्स हैं तो उनको जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जा सकता है। तो यही हुआ है, उतनी ही कट ऑफ गई है। तो आप अपने डॉक्यूमेंट बिल्कुल रेडी रखें। तो जो भी इसमें सेलेक्ट हुए हैं उनको सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।